प्राब्लम से सल्यूशन ता, आस्कृता, नो यूर फेट रत्नों का जादू कुछ ऐसा है किसके प्रभाव से इंसान के किस्मत बदली जा सकती है जिन्दगी में ऐसे बदलाओ और रत्नों के प्रभाव से आज सकते हैं जिनकी आप कलपना भी नहीं कर सकते जानकारों का मानना है कि एक ऐसा रत्न है जो धर्ती पर खुदरत की एक चमतकारी संग्रचना है एक ऐसी संग्रचना जिसको रिशी मुनियों ने नव रत्नों की श्रेणी में रखा था उस रत्न को हम ओपल के नाम से जानते हैं इक चमतकारी रत्नों में से सबसे ज़्यादा प्रभावशाली होता है ओपल अन्यक रंगों का होता है सफेद या हलके रंग के ओपल ज्यादा प्रभावशाली माने गये हैं ये एक साथ तीन तीन ग्रोहों को प्रभावित करता है ये जलतत्तों को सीधे प्रभावित करता है करक राशी वाले लोगों के लिए ओपल अत्यंत लावकारी होता है भावनाओं को नियंतरित करने के लिए भी ये लावकारी माना गया है मन को संतुलित करने के लिए ओपल अध्भूत रत्न है जो तिश्क जानकारों का मानना है कि ओपल रत्न शुक्र के प्रभाओं को बढ़ाने के लिए धारण किया जाता है हीरे के दो उपरत्न हैं पहला जरकर्ण और दूसरा ओपल ओपल रत्न को दुधिया पत्थर के नाम से भी जाना जाता है ओपल से शुक्र गरहक मजबूत होता है ओपल पहनने से दामपत्य जीवन बहतर होता है मान सम्मान में व्रिद्धी होती है इसका प्रयोग मोती के बिकल्प के रूप में भी किया जाता है तो आप विज्योतिष्ट की सला और अपने लगन या राश्री के नुसा चमतकारी रत्न ओपल धारन कर सकते हैं इससे आपके जीवन में सुखत और सकारात्मक बदला होगा इस आड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूणना आसान प्रॉब्लम्स से सल्यूशन तब अहरता, know your faith ज्योतिष शास्त्र में दैनिक जीवन की समस्याओं को दूर करने के कई प्रयोग हैं और उन्ही में से खास है रत्नों का प्रयोग और ज्योतिष्टी मानते हैं कि रत्नों का प्रयोग सबसे ज्यादा प्रभावशाली होता है क्योंकि ये सीधे सीधे आपके शरीर और जीवन को प्रभावित करता है अब पोखराज रतने अगर आप धारण करते हैं तो ये आपकी सीधा सीधा ग्यान को दर्शाता है आपके अध्यात्मिक ताक दर्शाता है मगर वहीं पर जो व्रिशब लगन, तुला लगन, मकर लगन या कुम लगने के जातक हैं इनको पोखराज नहीं धारण करना चाहिए अगर आपको पोखराज अशुक प्रभाव देता है तो इससे आपका मुटापा बढ़ता है बॉडी में फैट बढ़ता है, बेट केन होता है या फिल लिवर या डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आपको हो सकती है तो पोखराज धारण करने से पहले इन चीजों का ध्यान जरूर रखना चाहिए कि एक पर आप अपना कुडले का विश्लेशन करा ले अब हम एक और ऐसे रत्न के बारे में बात करेंगे जिसका उपयोग आपके जीवन में खुश्रियों की सौगाद ला सकता है वो रत्न है लाजवरत यह नीले रंग का बहुत सुन्दर रत्न है इस पर सुनहरे छीटे पाये जाते हैं यह दो सबसे शक्तिशाली ग्रहों को नियंत्रित करता है जो लोग कुम्बर आशी के जातक हैं उनके लिए रत्न बेहत प्रभावशाली होता है जो त्रिश के जानकारों की माने तो लाजवरत रत्न आपके जिवन से जुड़ी तमाम तरह की परिशानियों को दूर कर सकता है वो कोन सी परिशानिया है आये जानते है चोट चपेट से रक्षा करता है भय को दूर करने के लिए रत्न बेहद लावकारी है आध्यात्मिक लाव के लिए इसको धारण करना चाहिए यह जितना ज्यादा नीला होगा उतना ही प्रभावशाली होगा यह आत्म विश्वास बढ़ा देता है इससे शिक्षा में कागरता भी बढ़ती है तो आप बेन जादूई रत्नों का प्रयोग कीजिए इन चमतकारी रत्नों को धारण करें इनकी चमक से आपके जीवन का अंदकार दूर हो जाएगा और इनकी प्रभाव से आपकी जिन्दि कि चमक जाएगे आपको मिलेगा भविश्य से जुड़े हर सवाल का जवाब डाउन्लोड कीजिए एस्टु तक एप और चिटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रॉलोजर से